हेलो my dear friends, मैं Vivek Kumar आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने राजस्थान नई भर्ती 2024 के तहत स्टेनोग्राफर भर्ती 2024 और निजी सहायक ग्रेड सेकंड संयुक्त सीधी भर्ती 2024 का Full Advertisement जारी कर दिया है। मेरे प्यारे साथियों, चार सौ चौहत्तर पदों के लिए भर्ती हो रही है। कुल पदों की संख्या है चार सौ चौहत्तर, जिसमें शासन सचिवालय के एक सौ चौरानवे पद और राज्य के अधीनस्थ विभाग या कार्यालय के दो सौ अस्सी पद हैं। आज के हमारे इस वीडियो में हम इस भर्ती परीक्षा के लिए भर्ती परीक्षा की एग्जाम स्कीम और साथ ही साथ इस भर्ती परीक्षा के लिए क्या है एग्जाम का सिलेबस वो जानेंगे। वीडियो पूरा देखें, कंप्लीट वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। उनतीस फरवरी 2024 से उनतीस मार्च 2024 तक इस भर्ती परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आप ऑनलाइन आवेदन भर सकते हैं। बात करें इस भर्ती परीक्षा की परीक्षा स्कीम की, तो मेरे प्यारे साथियों, यह भर्ती परीक्षा जो कि दो चरणों में संपन्न होगी, चरण एक और चरण दो। चरण एक की बात करें तो चरण एक में सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और राजस्थान के सामान्य ज्ञान का तीन घंटे का पेपर होगा, जो कि पचास और पचास सौ नंबर का होगा। सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी का तीन घंटे का पेपर होगा, जो कि सौ नंबर का होगा। चरण द्वितीय की बात की जाए तो चरण द्वितीय में अभ्यर्थी निम्नलिखित दो प्रश्न पत्रों में से कोई एक विकल्प चुन सकता है। या तो वो हिंदी का चुने या वो इंग्लिश का चुने। अभ्यर्थी जो विकल्प चुनना चाहे वो चुन सकता है। अगर वो अंग्रेजी का विकल्प चुनता है तो अंग्रेजी के विकल्प के लिए उसे क्या मिलेगा? अंग्रेजी का विकल्प यदि कोई कैंडिडेट चुनता है तो अंग्रेजी के विकल्प में अंग्रेजी आशुलिपिक परीक्षण होगा, जो कि दस मिनट का होगा, जिसमें सौ शब्द प्रति मिनट का श्रुतिलेख होगा। श्रुतिलेख गद्यांश का कंप्यूटर पर अंग्रेजी में प्रतिलेखन और टंकण होगा, जो कि साठ मिनट का होगा और कुल सौ अंक का यह होगा। हिंदी आशुलिपिक में से यदि कोई कैंडिडेट चुनता है तो हिंदी आशुलिपिक परीक्षण जो कि दस मिनट का होगा और जिसमें सौ शब्द प्रति मिनट के श्रुतिलेख का होगा। इसके अलावा श्रुतिलेख गद्यांश हिंदी में लिखने के लिए जो मिलेगा उसके लिए सत्तर मिनट का समय मिलेगा और सौ नंबर का होगा। मेरे प्यारे साथियों, इस भर्ती परीक्षा में जो क्वेश्चन पेपर है वो ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा। मैक्सिमम मार्क्स सौ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 150, तीन घंटे का समय, सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क के होंगे और यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अब बात करें पेपर फर्स्ट के सिलेबस की, तो पेपर फर्स्ट के सिलेबस में सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और राजस्थान का सामान्य ज्ञान शामिल है। सामान्य ज्ञान और दैनिक विज्ञान यानी कि एवरीडे साइंस में राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे जिनमें समसामयिक घटनाएं एवं तथ्य, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख संगठन एवं संस्थाएं, इसके अलावा भारत का भूगोल एवं प्राकृतिक संसाधन, भारत की भौतिक दशाएं, प्रमुख भौतिक विभाग, जलवायु, वनस्पति एवं मृदा, प्राकृतिक संसाधन, वन्यजीव एवं संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, प्रमुख उद्योग एवं आर्थिक विकास। तत्व, यौगिक एवं मिश्रण यानी कि एलिमेंट्स, कंपाउंड्स एंड मिक्सचर्स, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, फिजिकल एंड केमिकल चेंज, धातु एवं अधातु, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, अम्ल क्षार एवं लवण, acid base and salts, bleaching powder, खाने का सोडा जिसे बेकिंग सोडा के नाम से जाना जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, साबुन एवं अपमार्जक, सोप्स एंड डिटर्जेंट्स से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। प्रकाश का परावर्तन व इसके नियम, reflection of light and its law, lens के प्रकार, मानव आंख, ह्यूमन आई, विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट, ओम का नियम, ओम्स लॉ, विद्युत विभव, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, heating effect of electric current, विद्युत मोटर इत्यादि पूछा जाएगा। इसके अलावा मानव मस्तिष्क, ह्यूमन ब्रेन, हार्मोन्स, मानव रोग कारण एवं निवारण, जंतु एवं पादपों का आर्थिक महत्व, बायोमास जिसमें बायो मास ऊर्जा के विभिन्न स्रोत, सोर्स ऑफ एनर्जी, पारिस्थितिकी तंत्र, इकोसिस्टम, मेंडले का आनुवंशिकता के नियम एंड गुणसूत्र क्रोमोसोम्स के बारे में पूछा जाएगा। पार्ट वन का जो सिलेबस है, यानी कि पार्ट वन की बात कर रहे हैं हम पेपर फर्स्ट की, तो पेपर फर्स्ट में क्या क्या सामान्य ज्ञान और दैनिक विज्ञान में ये था। राजस्थान का सामान्य ज्ञान की बात की जाए तो राजस्थान के सामान्य ज्ञान में जो पूछा जाना है वो राजस्थान का भूगोल एवं प्राकृतिक संसाधन, जिसमें राजस्थान की भौतिक दशाएं, प्रमुख भौतिक विभाग, वनस्पति एवं मृदा, प्राकृतिक संसाधन, खनिज, वन, जल, पशु, जीव एवं संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण। राजस्थान में कृषि एवं सामाजिक आर्थिक विकास, जिसमें शामिल किया गया है राजस्थान की प्रमुख फसलें, कृषि आधारित उद्योग, प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं, लघु उद्योग, हस्तशिल्प, राज्य सरकार द्वारा संचालित विभिन्न आर्थिक सामाजिक योजनाएं एवं कार्यक्रम, प्रमुख उद्योग, ऊर्जा के विभिन्न स्रोत, राजस्थान की जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार, पंचायती राज एवं उनकी भूमिका। राजस्थान के इतिहास की बात की जाए तो राजस्थान के इतिहास में जो शामिल किया गया है प्राचीन सभ्यताएं, जिनमें कालीबंगा सभ्यता, आर्य सभ्यता, बालाथल सभ्यता इत्यादि प्रमुख है। मध्यकालीन राजस्थान के उज्जवल पक्ष, राजस्थान की रियासतें एवं ब्रिटिश संधियां, अठारह सौ सत्तावन एवं राजस्थान किसान एवं जनजाति आंदोलन, प्रजामंडल आंदोलन, एकीकृत राजस्थान, महिलाओं की राजनीतिक चेतना के विकास में भूमिका इत्यादि पूछा जाएगा। राजस्थान की संस्कृति एवं विरासत की बात करें तो राजस्थान की संस्कृति एवं विरासत में राजस्थान के प्रसिद्ध ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक स्थल, लोक साहित्य, लोक कला, लोक नाट्य, दे, लोक देवी देवता, लोक संगीत, लोकवाद्य यंत्र, लोक नृत्य, मेले, त्यौहार, रीत रीति रिवाज, आभूषण, मध्यकालीन राजस्थान में जल संसाधन, राजस्थान के प्रमुख किले, मंदिर एवं हवेलियां, संत एवं सूफी संत, राजस्थान की चित्रशैलियां, पर्यटन, विरासत संरक्षण के उपाय इत्यादि पूछा जाएगा। ये पेपर फर्स्ट की बात है। अब पेपर सेकंड की बात करें जिसमें जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश शामिल है। जनरल हिंदी, सामान्य हिंदी की बात करें तो सामान्य हिंदी का सिलेबस एलडी के सी के सिलेबस जैसा ही है। जैसा एलडीसी में पूछा जा रहा है वही सा, सारा सिलेबस है। आंगनवाड़ी सुपरवाइजर महिला में भी यही पूछा गया है, एलडीसी के सिलेबस में भी यही पूछा गया है। तो राजस्थान नई भर्ती 2024 के अंदर हिंदी और इंग्लिश का सिलेबस लगभग सेम है। बात करें सामान्य हिंदी की तो सामान्य हिंदी में संधि और संधि विच्छेद, समास भेद, सामासिक पदों की रचना में विग्रह, उपसर्ग एवं प्रत्यय, विलोम शब्द एवं अनेकार्थक शब्द, विराम चिन्ह, ध्वनि एवं उसका वर्गीकरण, परिभाषिक शब्दावली इसमें अंग्रेजी भाषा के परिभाषिक शब्दों के समानार्थक शब्द, शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि यानी कि अशुद्ध वाक्यों या अशुद्ध शब्दों का शुद्धिकरण, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, पत्र एवं उसके प्रकार जिनमें कार्यालय पत्र के प्रारूप के विशेष संदर्भ में। बात करें जनरल इंग्लिश की तो जनरल इंग्लिश में जो पूछा जाएगा वो जनरल इंग्लिश का ये है सारा सिलेबस, जिसमें use of article and determiners, क्या है use of article and determiners, tenses and sequence of tenses, active and passive voice, direct and indirect narration, use of preposition, translation of ordinary और common English sentence into Hindi and vice versa, synonymous and antonymous, comprehension of a given passage, glossary of official technical terms with their Hindi version, letter writing, official, demi official, circulars and notices, और questions on letter writing will also be objective regarding the structure of a letter. तो ये सब पूछा जाएगा। पेपर जो सेकंड है वह ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होगा, 100 नंबर का, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 मिलेंगे, जिसमें जनरल हिंदी के 75 क्वेश्चन और जनरल इंग्लिश के 75 क्वेश्चन होंगे। 3 घंटे का समय मिलेगा। सारे के सारे क्वेश्चंस इक्वल मार्क्स के होंगे और किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो कुल 2 पेपर होंगे, उसके बाद आपका टंकण होगा, यानी कि 2 चरणों में परीक्षा होने वाली है, 2 पेपर, उसके बाद टंकण। पहला पेपर जो कि सामान्य सामान्य विज्ञान और किससे संबंधित है? राजस्थान से का सामान्य ज्ञान। दूसरा पेपर हिंदी और इंग्लिश से संबंधित रहेगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मेरे प्यारे साथियों, किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए बोर्ड की website www.rsmssb board की वेबसाइट है जो कि आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, www.rsmssb.rajasthan.gov.in या www.rssb.rajasthan.gov.in को समय समय पर देखते रहें। बोर्ड द्वारा दी गई जानकारियों को ही सही माने, किसी भी तरह के भ्रामक प्रचार में ना फंसे। किसी भी प्रकार की क्वेरी हो या कुछ कुछ पूछना है तो कमेंट करें, आपके कमेंट का रिप्लाई UV Competitions की तरफ से दिया जाएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आपके और अपने YouTube चैनल UV Competitions पर।